स्वागत है मेरे चैनल रवी इंटीग्रेटेड फार्मिंग पे आज हम गोट फार्मिंग के बारे में जानेंगे कैसे बकड़ी को रख सकते हैं क्या खिला सकते हैं पूरी जानकारी जो मेरे पास है देखिए ये बकड़ी चराई पे है और फूल चराई पे ही रहती है इसमें घर में कुछ नहीं दिया जाता है सिर्फ और सिर्फ चर के ही अभी रहती है आठ से दस बकड़ी है छोटा वड़ा सभी मिला के देखिए सभी चर रही है मस्त है आसपास बहुत सारे बकड़ी और भी चर रहे है सभी देख सकते हैं सभी चर रही है और दो उधर और है जो की पाठा है फिलाल तो अभी इतना ही यहां पे है जो सभी चर रही है सभी के पास जाकर मैं आपको दिखाता हूँ देखिए छोटी बच्ची है बकडी का जो चर रही है और देखिए उधर सब है जो चर रही है टोटल अभी आठ से दस बकड़ी है और दो पाठा है सभी चर रही है और सभी सुबा साम सिर्फ चराई पे ही रहती है देख सकते हैं सब चर रही इधर से उधर जा रहा है देखिए सभी चर रहे हैं और टोटल मेरे पास 11 है तीन पाठा है और 8 चोटा बड़ा बकड़ी है जो कि सब फिलाल अभी चराई पे है और चर के ही रहती है कुछ दिन के बाद इसको एक टेम दाना दिया जाएगा और एक टेम चराई पे रहेगी तो यह गोट फार्मिंग से रिलेटेड वीडियो है और जो भी इसमें भैक्सीन होता है पी पी यार और भी सारा भैक्सीन है वो सब के बारे में आपको बताएंगे कैसे खिलाया जाता है कैसे रखना है क्या साप सफाई क्या ध्यान देना है सभी चीजों के बारे में आपको इस चैनल के माध्यम से वीडियो आते रहेंगे और जो जो प्रयोग करेंगे वो आप सभी को बताते रहेंगे वीडियो के माध्यम से डी बॉर्मिंग कैसे की जाती है सभी तरह की जानकारी जो सीखेंगे और जो जानेंगे वो आपको हम बताते रहेंगे फिलाल के लिए इतना ही गोट फार्मिंग से रिलेटेड ये बीडियो है और भी गोट फार्मिंग से रिलेटेड बीडियो आता रहेगा जो भी जानकारी लेना चाहते हैं गोट फार्मिंग से रिलेटेड वो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें क्योंकि goat farming से related तमाम तरह की जानकारी के साथ इस चैनल पर बीडियो आते रहेंगे चाहे वो goat farming हो, मुर्गी farming हो, सॉनाली का हो, पसू पालन का हो सभी तरह के बीडियो इस चैनल पर आपको मिलते रहेंगे तो इस चैनल को subscribe जरूर करें आज पहला बीडियो है गोट फार्मिंग का फिलाल अभी सभी बकड़ियां चर रही है उसका बीडियो आप देख सकते हैं दो उस तरफ है वो पाठा है उसको भी दिखाएंगे कैसा है देखे फिलाल कितनी अच्छी तरीके से सारी बकड़ियां चर रही है सभी को पास में जाकर आपको दिखाने की कोसिस करते हैं देख पा रहे होंगे इतनी अच्छी तरीके से सभी चर पा रही है चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में गोट फार्मिंग से रिलिटेड जो भी वीडियो रहेगा वो सभी आपको मिलते रहेंगे तो अभी तक आपने इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जरूर करें और सभी इंटीग्रेटेड फार्मिंग्स रिलिटेड इस चैनल पर वीडियो आपको मिलते रहेंगे तैंक्यू दन्याबादा है कितना खुब सूरत और मस्त है देख सकते हैं आप लोग संदार लगता है देख पा रहे होंगे यह दो पाठा है और उधर आठ वकड़ी जो दिखाए थे आठ दस बो है यह मेरी पास इतना है दस ग्यारा के लगभव जो कीश को मैं पाल रहा हूँ लस में सुनाली मुर्गी है और पसुपालन भी कर रहा हूँ सभी चीज की जानकारी इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को दी जाएगी जो हम सीखेंगे जानेंगे और जो आप लोग जानते वो कोमेंट के माधम से आप हमें बता सकते हैं क्या खिला सकते हैं जिससे ग्रोथ हो इसका जल्दी और जो मैं जानूँगा वो आपको वीडियो के माधम से बताता रहूँगा देख सकते हैं दो इधर है और प्लस पूरा खेत ही खेत है हर तरब गास ही गास पड़ा है हरियाली ही हरियाली है और देखिए वो सब उधर चर रहा है वो उधर चराने वाला बैठा हुआ है बकड़ी उस तरब है और पाठा यहां पर बांधा हुआ है झाल झाल